ओम नमस्षिवाए आज मैं आपको कुछ ऐसा देने वाला हूँ जो कि आपको तंत्र की परीभाशा समझा देगा कुछ ऐसा मुझे मिला है जो कि पलक जपकते ही किसी को भी आपके वश में कर देगा आपको करना क्या है कि एक ताबीज लेना है चान्दी का और इसमें भोजपत्र, चान्दी का ताबीज, अनार की कलम और अश्टगंद असली होनी चाहिए अश्टगंद ये सारा समान आपको लगेगा और इसके बाद आपको मैं एक मंत्र दूँगा उस मंत्र को आपने एक लाख आठ बार जाब करना है मंत्र है ओम श्रीम श्रीम ओम ओम श्रीम श्रीम हूम फट स्वाह एक लाख बार इसका जाब कीजिया चाहिए वो आप दस दिन में करें, बीस दिन में करें लेकिन पूर्ण निष्ठा के साथ, पूरे ध्यान के साथ अपना जो चित है वो इस पर लगाईए कि जो ही आप मंत्र कर रहे हैं, इसमें इतनी शक्ति है कि जो भी आपका साथ्य वेक्ति है, जिसको भी आप आकरशित करना चाहते हैं, वो आकरशित होगा और बस मंत्र जबते जाएए, मंत्र जबते जाएए, कोई भी विचार आपके मस्तिश्क में आए और इस मंत्र का जाब करते रहे हैं इसके बाद क्या करना आपको, इसको भोज पत्र पर लिखना है इसी मंत्र को, अनार की कलम से और अश्टगंद की शाही होनी चाहिए इसके बाद इसको अपने बाजू में बांध लेना है, और जाना है अपने उस प्रिये के पास, जो भी आप चाहते हैं, जिसको भी आपने वश में करना चाहते हैं, जाएए उसके पास और वो जो भी है, कितना ही पत्थर दिल क्यों ना हो, वो देखते ही देखते आपके कदमों में आ जाएगा ये अनुबूत तंत्र है, ये मैंने काफी बार आजमाया है और मैंने देखा है कि कैसे लोग इससे प्रभावित होते हैं तंत्र को एक बार आजमा कर जरूर देखेगा, क्योंकि ये जो कुछ भी है, ये इस दुनिया से परे है किसी भी तरह की जानकारी के लिए मुझे कॉल कीज़ेगा ये ताबीज आपको बना-बनाए भी मिल जाएगा, लेकिन मंत्र की संख्या आपको जाप करने पड़ेगी एक लाख आठ बार जब आप इसको जाप करते हैं, तभी ये सिद्ध होता है ताबीज मैं आपको दे सकता हूँ, लेकिन संख्या तो आपको जाप करने ही होगी एक लाख हाट बार, तभी ये आपके लिए काम करेगा आपको मंत्र डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आपको समझ में नाय हो तो मंत्र मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिखके दे दूगा और नीचे वेब साइट भी है उसमें जाकर आप अपनी कोई भी सुझाव कोई भी कमेंट दे सकते हैं धन्यवाद झाल झाल